Van Rakshak, jail प्रहरी, यहाँ पर सहायक जेल अधीक्षक पदों की जो सीधी भर्ती निकली है उसका फॉर्म हम किस तरह से Apply कर सकते हैं वो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर मध्य प्रदेश की साइट, जिसे हम मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल M P employ selection board कहते हैं, उसकी साइट पे आ जाना है। आपको सर्वप्रथम यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएंगे। इसकी साइट की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ सकते हैं। आप अपना फॉर्म यहाँ पर मोबाइल, पीसी या फिर आप कंप्यूटर से भी अपना यहाँ पर लैपटॉप से भी आप अपना फॉर्म Apply घर बैठे कर सकते हैं। तो उसकी डिटेल आज हम पूरी डिटेल इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम डायरेक्ट जब इस पर क्लिक करेंगे तो Apply now पे हम ऑनलाइन पे आ जाएंगे। लेकिन सर्वप्रथम हमें अपनी प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन करना है। यदि आपकी प्रोफाइल रजिस्टर नहीं है तो भी आप यहाँ पर अपनी प्रोफाइल को रजिस्टर कर सकते हैं। किस तरह से करेंगे तो हम आगे बताएंगे। यहाँ पर तीन तरह के ऑप्शन आपको यहाँ पर आएंगे, उम्मीद उपलब्ध सेवाएं एंड उम्मीदवार प्रोफाइल एंड विकलांग पंजीयन। यहाँ पर हम उम्मीदवार प्रोफाइलिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोफाइल पंजीयन फॉर्म पे हमें इस पर क्लिक करना है। ये आप जब भी क्लिंगे जब आप यहाँ पर नवीनतम प्रोफाइल बनाएंगे। यदि आपके पास ऑलरेडी प्रोफाइल है तो आप यहाँ पर हाँ नाव पे क्लिक करके अपनी प्रोफाइल आईडी और पासवर्ड डाल के आगे ई के वाई सी कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास यहाँ पर प्रोफाइल पंजीयन आईडी नहीं है तो ये नो करेंगे, और नो करने के बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो कैप्चर कोड आएगा वो डालेंगे और यहाँ पर ओ टी पी प्राप्त पे क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल या ईमेल आईडी पे यहाँ पर ओ टी पी आएगी, वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और उसके बाद यहाँ पर पंजीयन करे पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल और ईमेल आईडी पे आपका यहाँ पर जो एमपी मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन का पासवर्ड यहाँ पर आपके मोबाइल पर भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से वापस यहाँ पर लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर के वाई सी करनी होगी। तो अब हम यहाँ पर हमें यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफाइल पंजीयन में मोबाइल नंबर अपडेट एवं पासवर्ड प्राप्ति के लिए यहाँ पर आप कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पंजीयन अपडेट करनी है तो यहाँ पर हम प्रोफाइल पंजीयन फॉर्म संशोधन पे हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमारा जो प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन नंबर है, सामान्य पंजीकरण क्रमांक, वो हमें यहाँ पर फिलअप करना होगा। उसके बाद यहाँ जो यहाँ पर मोबाइल पे पासवर्ड आया वो है यहाँ पर हम यहाँ पर फिलअप करेंगे और यहाँ पर कैप्चर कोड डालेंगे। कैप्चर कोड डाउन करने के बाद यहाँ पर एडिट फोर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर हाँ यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप ई के वाई सी आपको करनी होगी। यदि आप बायोमेट्रिक से भी कर सकते हैं। यहाँ पर अभी बायोमेट्रिक नहीं है तो आप यदि पर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर आधार ओ टी पी के माध्यम से ई के वाई सी करेंगे।
अब हम यहाँ पर आगे बढ़ाओ पे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम अपना ट्वेल्व डिजिट हमारा आधार नंबर यहाँ पर फिलअप करेंगे और फिलअप करने के बाद हम यहाँ पर अपना कैप्चर कोड डालेंगे और कैप्चर कोड डालने के बाद यहाँ पर सिक्स डिजिट पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर गेट डिटेल पे हम क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी पे यहाँ पर अपना यहाँ पर ओ टी पी आएगा, वही हम डालने के बाद यहाँ पर गेट डिटेल पे हम क्लिक करेंगे, तभी आपकी यहाँ पर ई के वाई सी मान्य होगी। तो हम यहाँ पर ई के वाई सी करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर स्टूडेंट का या आवेदक का नाम, उपनाम, यहाँ पर जो भी आप यहाँ पर अगर करेक्शन कर सकते हैं तो आप यहाँ पर करेक्शन कर पाएंगे। यदि आपको कोई करेक्शन नहीं करना है तो यहाँ पर आपको अपनी category S T S C या जनरल है। यदि आपने हाईएस्ट इंटरफेस किया है तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपको फिलिप करनी होगी। ये जो भी आपने क्वालिफिकेशन कर रखी, आप रूरल है तो रूरल, और यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर यदि आप विवाहित हैं तो येस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना एड्रेस आप फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर यदि आप अपना बैंक का डिटेल देना चाहते हैं तो येस कर सकते हैं, यदि आपका बैंक का डिटेल नहीं देना चाहते तो यहाँ पर नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर घोषणा पे क्लिक करेंगे और पंजीयन संशोधन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पंजीयन संशोधन पे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और डिक्लेरेशन यहाँ पर अपलोड करने होंगे। यहाँ पर चूज यहाँ पर आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर कहाँ है वो आपको यहाँ पर रखना है। उसके बाद यहाँ पर टेंथ एंड जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, जिसे हम जिसे एस टी एस सी या जाति प्रमाण पत्र है, उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। उसकी क्या साइज़ है वो आप यहाँ पर मेंशन दे रखी है। आप यहाँ पर सात सौ से आठ सौ पिक्सल आपको यहाँ पर होनी चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो हाइट है उसकी चार सौ से लेकर साढ़े नौ सौ पिक्सल होनी चाहिए। सेम साइज़ यहाँ पर आपकी कास्ट सर्टिफिकेट की भी है। और यहाँ पर आपको आप यहाँ पर देख सकते जो टेम्पलेट होता है उसकी भी साइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसको जे पी जी में अपलोड करना है और को दो सौ बीस के बी उसकी साइज़ होनी चाहिए। अपलोड करने के बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर एडजस्ट करने होंगे और अपलोड now पे क्लिक करने होंगे। अब हम यहाँ पर हम अपनी प्रोफाइल अपडेट कर चुके हैं। आप यहाँ पर अपना सब सामान्य पंजीकरण क्रमांक नंबर देख सकते हैं, अपना नाम, फादर नेम, मदर नेम और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ, हमारा फ़ोटो और सिग्नेचर, हमारा यहाँ पर एड्रेस वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। यदि आपको फिर से कोई करेक्शन करना चाहते हैं तो आप करेक्शन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपने जो दस्तावेज संलग्न किए हैं वो भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आप यदि आपने कास्ट सर्टिफिकेट लगाया है वो भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू पे नाउ पे क्लिक करके आप अपना प्रोफाइल प्रिंट को यहाँ पर कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी प्रोफाइल हम यहाँ पर प्रिंट कर लेते हैं और सेव भी कर सक लेते हैं यहाँ पर।
अब आपको यहाँ पर वन विभाग के अंतर्गत वन रक्षक एवं क्षेत्र रक्षक, जेल प्रहरी एवं सहायक जेल अधीक्षक पदों की यहाँ हम Apply करने के हम इस पर क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पर पच्चीस जनवरी से लेकर आठ फरवरी दो हज़ार तेईस तक इसकी लास्ट तारीख है। अब हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन पे ओके करके और यहाँ पर आगे बढ़ाओ पे हम इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो पंजीयन नंबर है वो आपको यहाँ फिलअप करने होंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर फिलअप करने होंगे। डेट ऑफ बर्थ fill up करने के बाद आपको यहाँ पर जो कैप्चर कोड दिया है वो आपको यहाँ पर कैप्चर कोड फिलअप करना होगा और यहाँ पर सत्यापन करें पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। आप भी अपना डिटेल में कोई करेक्शन करना चाहते हैं तो आप करेक्शन कर सकते हैं और यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ाओ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अब यहाँ पर यदि आप आ, कोई भूतपूर्व सैनिक है तो यस कर सकते हैं, होम गार्ड है तो भी आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। यदि आप बिना वर्क के हैं तो यहाँ पर नो करना होगा। उसके बाद आपको यदि आप मध्य प्रदेश के विभाग में कोई अंतर्गत कोई कार्यपाल कार्य किए हुए हैं या आपको किसी पुरस्कार से सम्मानित किए हैं तो यहाँ पर यस करना है। यदि आपको यहाँ पर नो कर लेना है। इधर भी आप यहाँ पर या भी भूतपूर्व सैनिक है तो यस कर सकते हैं। यदि आप भूतपूर्व सैनिक में नहीं है तो नो करेंगे। यदि संविदा कर्मी पे हैं तो भी आप आरक्षण लेना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर नो करना होगा। अब यहाँ पर क्लिक है टू सेलेक्ट प्रेफरेंस। अब आपको यहाँ पर प्रेफरेंस सेलेक्ट करनी होगी। सेलेक्ट प्रेफरेंस के लिए आपको यहाँ पर फिर से क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो फर्स्ट प्रेफरेंस पे आपको क्लिक करेंगे वही आपकी प्रेफरेंस मानी जाएगी। आपको यहाँ पर जो भी प्रेफरेंस आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे कि अब हम यहाँ पर प्रेफरेंस सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट प्रेफरेंस मध्य प्रदेश में बालाघाट में है। हमें सबसे पहले आपको येस करना है, उसके बाद पद हेतु चुने पे येस करने होंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर सभी डिस्ट्रिक्ट की है, सभी डिस्ट्रिक्ट के आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होंगी। टोटल यहाँ पर थर्टी सिक्स विभाग है, थर्टी सिक्स विभाग में भी आपको यहाँ पर करना होगा। अब आपको यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको येस करना है। यदि आप नियम पुस्तिका अनुसार दी गई पदभार न्यूनतम शारीरिक क्षमता रखते हैं तो यहाँ पर येस करना है। यदि आप नो करेंगे तो यहाँ पर आप हम Apply नहीं कर सकते हैं। इसी की साइड के आपको नीचे भी यहाँ पर येस करना है। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है वो आपको यहाँ पर लगाना होगा, उसे हम यहाँ पर रोजगार पंजीयन कहते हैं। रोजगार पंजीयन यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति का होना अनिवार्य है। आपको किस तरह का रोजगार पंजीयन करना है उसके बारे में हम डिटेल में एक वीडियो बना रखी है, उसकी लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके उस रोजगार पंजीयन को किस तरह से कर सकते हैं, किस तरह से जनरेट करेंगे, क्या उसकी प्रोसेस है, वो पूरी डिटेल हमने वीडियो के माध्यम से बता रखी है। तो यहाँ पर उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप डायरेक्ट क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम अपना रोजगार पंजीयन नंबर डालेंगे, कौन सी डेट पे हमने रोजगार पंजीयन यहाँ पर किया था और यहाँ पर आपका रोजगार पंजीयन का जिला है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर यस करना है। यस करने के बाद आपको अपने यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर चुन लेने हैं। आप भी जो भी एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चार एग्ज़ाम सेंटर आपको चुनने को मिलेंगे। जो आप यहाँ पर जो पहली प्रेफरेंस देंगे वो आप यहाँ पर चुन सकते हैं, लेकिन यहाँ पर फोर एग्ज़ाम सेंटर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने होंगे। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हम अपने फोर एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर आगे बढ़ाओ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लीज़ सेलेक्ट वैलिड रोजगार पंजीयन डेट। हम यहाँ पर रोजगार पंजीयन की डेट यहाँ पर हमें मिस्टेक कर चुके हैं, वो आपको यहाँ पर दोबारा से फिलअप करनी होगी। तो हम यहाँ पर दोबारा से हम यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पर हमारा यहाँ पर आवेदन क्रमांक आ चुका है। आप यहाँ पर आवेदन क्रमांक को कॉपी कर लेंगे या फिर कहीं पर नोट कर लेंगे। यदि आपने कोई करेक्शन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर करेक्शन कर सकते हैं। यदि आपको कोई करेक्शन नहीं करना है तो आपको यहाँ पर प्रिंट now पे क्लिक करके आप अपनी पी डी एफ को सेव कर सकते हैं। और पी डी एफ को सेव करने के बाद आपको यहाँ पर पेमेंट करनी होगी। आपको पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए आपके प्रोसेस टू पे पेमेंट पे हम क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपको यहाँ पर पेमेंट आपको करनी होगी। पेमेंट की मोड यहाँ पर आप देख सकते हैं। पेमेंट की मोड यहाँ पर है। पेमेंट आप यहाँ पर नेट बैंकिंग के थ्रू से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं और I am P S के माध्यम से भी कर सकते हैं। यू पी आई से भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। यू पी आई पे आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर दो तरह के ऑप्शन आएंगे। या तो आप पे गवर्नमेंट इसके थ्रू कर सकते हैं या फिर पेटीएम के थ्रू भी कर सकते हैं, या आप डेबिट कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं। यदि आप डेबिट कार्ड के माध्यम से नहीं करना चाहते, इसके माध्यम से आपको चार्जेस लगेगा। यू पी आई के माध्यम से कोई चार्जेस नहीं लगेगा। और यदि आप एम पी ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हैं, यदि आपकी क्यू एस के है तो आप वहाँ पर एम पी ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हैं। ये यहाँ पर पी बी के माध्यम से हमने पूरी डिटेल किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं पूरी डिटेल हमने बता रखी है। और यहाँ पर जो भी हमने डिटेल दे रखी है उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप वहाँ पर रोजगार पंजीयन का किस तरह से कर सकते हैं वो आप यहाँ पर देख कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें। यदि आप चैनल पर नए आए हो तो आपके अपने चैनल digital suchna यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो हम आपके पास लाते रहेंगे। सरकारी योजना और यहाँ पे काफ़ी सारी information Aadhaar card, voter I D card के बारे में हम यहाँ पर न्यू अपडेट लाते रहते हैं। Thank you so much. यदि आपकी और भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, हम आप पर रिप्लाई देने का प्रयास जरूर करेंगे। Thank you so much.